राहुल गांधी आज जारखन की धर्ती पर है और आपको सीधा ये देख सकते हैं तश्वीर राहुल गांधी राची के एरपोर्ट से राची के मुरहाबादी मैदान तक उन्हें जाना है वहाँ परिवर्तन उल्गुलान रैली का आयोजन कॉंग्रस ने किया है लंबे समय के बाद राहुल गांधी जारखन की धर्ती पर है ये सामने आप देख सकते हैं राहुल गांधी रे आप देख सकते हैं उनके साथ आर्पियन सिंग्ग भी इस दोक्तर अजय कुमार जो प्रदेश अध्यक्ष है इस वक्त यहां बिर्षा मुंडा को माल आरपन करने के लिए राहुल गांधी जारखंड में भगवान बिर्षा को नमन करने के साथ कॉंग्रेस अध्यक्ष के द्वारा दो हजार उन्नीस के लोकसभा चुनाओं की ये संखनात के हैं शुबोतकान सहाई भी मौजूद हैं तमाम कॉंग्रेस के बड़े नेता भगवान बिर्षा मुंडा क को नमन करते हुए भगवान बिर्षा मुंडा के इस उल्गुलान की धर्ती से परिवर्तन उल्गुलान रैली जिसका आयोजन किया गया है आप देख सकते हैं इस वक्त जो राहुल गांधी मौजूद और ये गाड़ी आप देख सकते हैं यहां राहुल गांधी अपने गाड़ी में बैठते हुए और उसके बाद आर्पियन सिंग मौजूद हैं एक बड़ी रैली को संबोधित करेंगे कॉंग्रेस में जिसका आयोजन किया गया है कॉंग्रेस के द्वारा जिसका आयोजन हुआ है लोक सभाचुनाओं से ठीक पहले किए रैली और कॉंग्रेस के द्वारा रांची के मुरहबादी मैदान में इस रैली का आयोजन किया गया है और ये भगवान बिर्शा मुंडा को नमन करने के बाद राहूल गांदी राची के मुरहबादी मैदान की ओर जाते हुए पूरी सुरक्षा विवस्था और कॉंग्रेस को बहुत लंबे समय से इस दिन का इंतजार था यहां से लोकसभाद चुनाव की शुरुवात हो जाएगी आज के ही दिन जैसा कि हमने पहले भी आपको दिखाया कि कॉंग्रेस के अलावे आज पूरे देश भर में भी अगर आप देखें बीजेपी ने बाइक रैली के जरीए चुनावी शुरुवात की है अब देखना है कि 2019 का मैदान कौन मारता है लेकिन जारखंड की धर्ती से राहूल गांधी ने अपनी शुरुवात करती है अपने पार्टी को हाथ को मजबूत करने के लिए ये एक बड़े रैली को संबोधित करेंगे केमरा परसंद राजा के साथ अविनाश कुमार लियूज 11 राची